नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं प्रवीण बंसल और हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं लेखाशास्त्र अध्याय पाँच, बैंक समाधान विवरण। अर्थात बैंक के द्वारा बताई गई बैंक में राशि हो सकता है आपकी कैश बुक द्वारा बताई गई बैंक राशि से मेल ना खाए, इसलिए हमको एक समाधान विवरण बनाना पड़ता है जिसका नाम है बैंक समाधान विवरण, जिसको अंग्रेजी में हम बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट भी कहते हैं। हम इसके बारे में पहले ही कुछ चर्चा कर चुके हैं, तो आज उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ी सी पुरानी बातों को दोहराते हुए। विद्यार्थियों, आपको एक प्रश्न दिया हुआ होगा, जैसे कि एक प्रश्न आपके सामने है, रोकड़ बही के अनुसार शेष। आपको रोकड़ बही का शेष दिया हुआ है और आपको पासबुक के शेष के ऊपर पहुंचना है। मतलब आपको रोकड़ बही कैश बुक के शेष को देने के बाद प्रश्न चाहता है कि आप बैंक द्वारा बनाई गई पासबुक के अंदर जो शेष पता लग रहा है आप बताइए, और जो भी गलतियां इस दौरान हुई हैं वह आपको प्रश्न में दी हुई हैं। हमने पहले ही इस चीज की चर्चा की हुई है। यदि आपको कैश बुक का शेष दिया हुआ है, आपको पासबुक के शेष पर पहुंचना है और पासबुक के शेष पर पहुंचने के लिए आप दी हुई हर गलती को इसी नजरिए से देखिए कि पासबुक मतलब बैंक पे प्रभाव क्या पड़ता है। यदि उस गलती के कारण बैंक बढ़ जाता है तो आप भी बढ़ जाइए, तभी तो आप पासबुक पर पहुंच पाएंगे। और यदि उस गलती के कारण पासबुक कम हो जाती है, पासबुक घट जाए, तो आप भी घट जाइए, तभी शायद आप पासबुक के शेष पर पहुंच पाएंगे। यह था बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट का मूल मंत्र। तो चलिए इसी मूल मंत्र का पालन करते हुए इस प्रश्न का हल निकालें। आपको दिया हुआ है 31 मार्च 2006 को बैंक समाधान विवरण बनाने के लिए। पहली एंट्री, रोकड़ बही के अनुसार शेष दस हजार रुपये, यह आपने जमा जमा राशि की स्तंभ में लिख दिए। अब ध्यान से पढ़िए, दूसरी एंट्री क्या है। एक हजार रुपये को बैंक में जमा कराया गया चेक के द्वारा, जिसका अभिलेखन रोकड़ बही में नहीं हुआ है। आपने एक चेक एक हजार रुपये का बैंक में जमा करा दिया, और रोकड़ बही मतलब कैश बुक के अंदर उसको लिखा ही नहीं। सीधा सा हिसाब बनता है कि कैश बुक में अगर आपने लिखा ही नहीं तो कैश बुक कम है, और क्योंकि वह चेक बैंक में जा चुका है और बैंक बढ़ गया होगा, तो बैंक बढ़ चुका है तो आप एक हजार रुपये को बैंक में जमा कर देते हैं। आप देख सकते हैं जमा वाली चीजें पहले लिखने के कारण आपके हल में चीजों का क्रम ऊपर नीचे हो सकता है, परंतु मैं आपको प्रश्न में दी गई एंट्री के क्रम में ही आपका हल कराऊंगा। अब देखिए, बैंक में जमा किए गए दो सौ रुपये के चेक का अभिलेखन रोकड़ बही के रोकड़ स्तंभ में किया गया। ध्यान से पढ़िए इस एंट्री को। बैंक में जमा किए गए दो सौ रुपये के चेक का अभिलेखन, एक चेक बैंक में जमा कराया गया तो हिसाब से कैश बुक के अंदर दो सौ रुपये का चेक बैंक स्तंभ में दिखना चाहिए, परंतु गलती से हमने बैंक स्तंभ में लिखने की जगह कैश में लिख दिया। अब जब आपने उसको कैश स्तंभ में लिख दिया है, इसका मतलब वह कैश बुक में तो जमा नहीं हुआ, मतलब कैश बुक के बैंक कॉलम में तो जमा नहीं हुआ। अब जैसे कि रोकड़ बही में बैंक स्तंभ है ही नहीं, देखिए एंट्री क्या कहती है, हमने दो सौ रुपये का चेक लिया और उस चेक को उठा के बैंक में तो भेज ही दिया होगा, परंतु अपनी कैश बुक में हमने बैंक के स्तंभ में लिखने की जगह उसको कैश के स्तंभ में लिख दिया। बैंक बढ़ चुका है और कैश बुक के बैंक स्तंभ में उसको लिखा ही नहीं गया। कैश बुक कम और बैंक ज्यादा। दो सौ रुपये बैंक में जमा किए गए चेक का अभिलेखन बैंक स्तंभ में नहीं किया गया। आप इसको और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। कैश बुक, पासबुक, मान लीजिए दस दस हजार रुपये कैश बुक और पासबुक में पहले से ही दिए हुए हैं जो बराबर हैं। अब दो सौ रुपये जब आपने बैंक में जमा कराए तो बैंक में तो दो सौ रुपये पहुंच गए, या दो सौ रुपये का चेक कह लीजिए। और आप लोगों को अगर याद हो तो हमने पहले ये चर्चा की है, जब हम कैश बुक की बात करते हैं तो हम कैश बुक के बैंक के स्तंभ की बात करते हैं, कैश के स्तंभ की बात नहीं करते। मैं फिर से दोहराना चाहूंगा, जब हम कैश बुक की बात करते हैं तो हम कैश बुक के कैश के स्तंभ की बात नहीं करते, हम बात करते हैं कैश बुक में दिए हुए बैंक के स्तंभ की। और आपने जब चेक लिया उसको बैंक स्तंभ में ना लिख करके कैश स्तंभ में लिख दिया, तो इसका मतलब बैंक स्तंभ में तो कुछ आया नहीं, तो कैश बुक में कुछ भी जमा नहीं हुआ।
अब आप देख सकते हैं कि पासबुक दो सौ रुपये से बढ़ी हुई है और इसी कारण हमने इसको दो सौ रुपये जमा राशि में लिख दिया। बढ़ते हैं आगे अपनी अगली प्रविष्टि पर, एंट्री पर, जिसमें लिखा गया है ढाई सौ रुपये का जारी किया गया चेक रोकड़ बही के रोकड़ स्तंभ में दो सौ पाँच रुपये से अभिलिखित हुआ। आप ध्यान से इस प्रविष्टि को देखिए। दो सौ पचास रुपये का जारी किया गया एक चेक हमने किसी को भुगतान करना था दो सौ पचास रुपये का और वह चेक बैंक में जा चुका। तो जाहिर सी बात है, अगर कोई गलती नहीं हुई है तो दो सौ पचास रुपये का जो चेक हमने बैंक भेजा, बैंक में से दो सौ पचास रुपये उसका भुगतान हो चुका होगा। परंतु कैश बुक में हमने उसको दो सौ पाँच रुपये लिखा और कैश स्तंभ में लिखा, बैंक स्तंभ में लिखा ही नहीं। देखिए विद्यार्थियों, यदि आपने कैश बुक में दो सौ पाँच रुपये लिख दिए हैं और कैश स्तंभ में लिख दिए हैं तो गलती कैश में हो गई है, बैंक में लिखा ही नहीं गया है। और अगर कुछ गलती कैश में हो गई है तो हम उसका सुधार नहीं करने वाले, क्योंकि जब हम कैश बुक की बात करते हैं तो कैश बुक के बैंक स्तंभ की ही बात करते हैं। एंट्री आपको साफ-साफ कह रही है कि दो सौ पाँच रुपए रोकड़ स्तंभ में, कैश के स्तंभ में लिख दिए गए। इसका मतलब कैश बुक के बैंक के स्तंभ में उसको लिखा ही नहीं गया। आप उसको कैश के स्तंभ में दो सौ पाँच लिखिए या दो लाख पाँच लिखिए, बैंक स्तंभ को इससे कोई लेने देना नहीं है। बैंक स्तंभ में आपने नहीं लिखा, इसका मतलब वह कैश बुक में लिखने से वंचित रह गया। आप इसको उदाहरण के रूप में देखिए। कैश बुक, पासबुक, आपने जब दो सौ पचास रुपए का चेक किसी को भुगतान के लिए दिया, वह बैंक पहुँचता है और बैंक से उसका भुगतान हो जाता है। मैं फिर से एक ही बात को दोहराऊँगा, कैश बुक अर्थात कैश बुक का बैंक स्तंभ, बैंक स्तंभ में आपने कुछ भी नहीं लिखा तो कैश बुक खाली, कैश बुक का बैलेंस वही दस हजार, परंतु पासबुक में बैंक में से ढाई सौ रुपये की कटौती हो चुकी है। और जब यह ढाई सौ रुपये की कटौती हो चुकी है तो अब हम इसको लिखेंगे चेक निर्मित किए गए लेकिन अभिलेखन नहीं हुआ, क्योंकि वह बैंक स्तंभ में नहीं लिखे गए, इसलिए हमने इसको मान लिया कि इसका तो अभिलेखन ही नहीं हुआ।
आगे बढ़ते हैं अगली एंट्री पर। पहले दिन का पंद्रह सौ रुपए का नाम शेष डेबिट अगले दिन जमा शेष की तरह आगे लाया गया। डेबिट बैलेंस को अगले दिन क्रेडिट बैलेंस बना दिया गया, वह भी पंद्रह सौ रुपए का। आप ध्यान दीजिए, पंद्रह सौ रुपए का डेबिट बैलेंस, कैश बुक का डेबिट बैलेंस पॉजिटिव, मतलब पंद्रह सौ रुपए हमारी कैश बुक के द्वारा यह दिखाए जा रहे थे कि हमारे पास पंद्रह सौ रुपए हैं। परंतु जब उस शेष को अगले दिन पे पहुंचाया गया तो उसको डेबिट की जगह क्रेडिट बतलाया गया, मतलब पंद्रह सौ रुपए जो हमारे पास हमारी संपत्ति के तौर पे दिख रहे हैं उसको हमने अपने ऊपर एक लाइबिलिटी बताया। हम पंद्रह सौ से माइनस पंद्रह सौ पे दिखने लगे। हमारे कैश बुक में तीन हजार रुपए कम हो गए। आप देखिए, आप पंद्रह सौ रुपए प्लस से पंद्रह सौ नेगेटिव पे आते हैं। इसका मतलब आप पंद्रह सौ और पंद्रह सौ तीन हजार रुपए अपने आप को कम दिखाते हैं कैश बुक में। परंतु इस तरह की गलती पासबुक में तो नहीं हुई होगी। पासबुक तो पंद्रह सौ रुपए पॉजिटिव, मतलब पंद्रह सौ रुपए का आपका बैंक शेष वैसे का वैसा ही दिखा रहा होगा, और आपने अपनी कैश बुक में पंद्रह सौ प्लस को पंद्रह सौ माइनस दिखा दिया। इसका मतलब कैश बुक तीन हजार से गिर गई। हुआ पासबुक को कुछ नहीं, लेकिन तुलना करने पे आप पाएंगे कि पासबुक तीन हजार रुपये ज्यादा है, तो आपको भी तीन हजार रुपये ज्यादा होना होगा, तभी आप पासबुक पर पहुंच पाएंगे। और हमने देखिए इसको कैसे करा, शेष लाने में त्रुटि, गलती हुई। हम इसको और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। कैशबुक में बैलेंस पंद्रह सौ माइनस में दिखने लगा है, पासबुक में वह पंद्रह सौ पॉजिटिव ही है। अब आप देखिए, अगर कोई बैलेंस यहाँ पंद्रह सौ नेगेटिव है और यहाँ पॉजिटिव है, मतलब माइनस पंद्रह सौ को शून्य पे आने के लिए पहले पंद्रह सौ लगेंगे और फिर वापस शून्य से जमा मतलब पॉजिटिव में आने के लिए मतलब तीन हज़ार। इस कारण हमने पाया कि पासबुक तीन हज़ार रुपये कैशबुक के तुलना में ज़्यादा है और हम भी यहाँ तीन हज़ार रुपये ज़्यादा हो जाते हैं। अगली प्रविष्टि बताती है, रोकड़ बही का भुगतान पक्ष सौ रुपये से कम है। भुगतान मतलब पैसे का जाना, पेमेंट साइड कम है।
रोकड़ बही की पेमेंट साइड सौ रुपये से कम, कैशबुक की पेमेंट साइड सौ रुपये से कम। जब कैशबुक की पेमेंट साइड या भुगतान वाली साइड सौ रुपये से कम होगी, इसका मतलब कैशबुक का सौ रुपये से शेष अधिक होगा, क्योंकि आपने भुगतान कम दिखाए हैं, तो कैशबुक सौ रुपये से अधिक है, परंतु पासबुक में इस तरीके की कोई गलती नहीं हुई है। अगर कैशबुक सौ रुपये से भुगतान कम दिखाती है तो कैशबुक सौ रुपये से अधिक शेष दिखाएगी और पासबुक तुलना में सौ रुपये से नीचे रह जाएगी। और अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए कैशबुक और पासबुक दोनों में ही पाँच पाँच हजार रुपये शेष हैं। आपने किसी को पाँच सौ रुपये का भुगतान करना है, परंतु सौ रुपये का कम टोटल हुआ, या कह लीजिए सौ रुपये का भुगतान कम हुआ, तो यहाँ से जो पाँच सौ जाने थे यहाँ से सिर्फ चार सौ गए और पासबुक से पूरे पाँच सौ गए। तो इसका मतलब आप देख रहे हैं कि जो पासबुक है वह सौ रुपये से कम है। तो कम पासबुक है तो हम रोकड़ का भुगतान पक्ष कम सौ रुपये से प्रविष्टि नेगेटिव में मतलब घटा माइनस राशि में दिखा देंगे। अब देखिए, चलते हैं अगली प्रविष्टि पर। एक सौ बारह रुपये के नगद बट्टे को बैंक स्तंभ में एक सौ इक्कीस रुपये से प्रविष्टि किया गया। देखिए, एक सौ बारह रुपये के नगद बट्टे को, मतलब कोई एक सौ बारह रुपये का नगद प्राप्ति की गई और बैंक स्तंभ में उसको एक सौ इक्कीस रुपये में प्रविष्टि कर दिया गया। बड़ी सीधी सी बात है, यदि किसी व्यापारी को कुछ चीज नगद में प्राप्त होती है तो उसका बैंक से तो कोई लेना देना है ही नहीं। बैंक वालों को तो इस बात की कोई खबर भी नहीं कि आप दिन भर में, महीने भर में कितना कैश बटोर रहे हैं। बैंक को इस बात से कोई लेना देना नहीं है आप अपने कैश बुक के कैश स्तंभ में कितनी एंट्री करते हैं और कितनी एंट्री नहीं करते हैं। आपने एक सौ बारह रुपये का नगद प्राप्त किया और गलती से उसकी प्रविष्टि कैश बुक के बैंक कॉलम में कर दी, और वह भी एक सौ इक्कीस रुपए से। बड़ी सीधी सी बात है, कैश बुक में एक सौ इक्कीस रुपए की बढ़ोतरी हो चुकी है बैंक कॉलम में, परंतु पासबुक वालों को इसकी कोई खबर नहीं। गलती पासबुक की बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन पासबुक एक सौ इक्कीस रुपए से कम हो चुकी है।
क्योंकि आपने एक सौ इक्कीस रुपए बैंक स्तंभ कैश बुक के अंदर एक प्रविष्टि कर दी है, परंतु बैंक में ऐसा कुछ नहीं हुआ है और बैंक एक सौ इक्कीस रुपए से कम हो जाता है। और जब वह कम हो जाता है तो आप उसको माइनस राशि में दिखा देते हैं। चलिए चलते हैं अगली प्रविष्टि पर। एक देनदार से पाँच सौ रुपये का प्राप्त चेक रोकड़ बही में तो अभिलिखित कर लिया गया, लेकिन उसे संग्रह हेतु बैंक नहीं भेजा गया। देखिए, पाँच सौ रुपये का चेक आपके किसी देनदार से आपको मिला, आपके किसी देनदार से, मतलब आपने जिससे लेने थे आपको उससे पाँच सौ रुपये के चेक की प्राप्ति हुई। आपने वह चेक अपने पास तो रख लिया, कैशबुक में तो लिख लिया, परंतु बैंक में उसको संग्रह के लिए नहीं भेजा। तो बैंक वालों को वह प्राप्ति कैसे होगी? बैंक में पैसे कम हैं तो आपको तो पहुँचना ही बैंक के शेष पर है, पासबुक द्वारा बताए गए बैंक के शेष पर। तो पासबुक का बैलेंस कम है तो हम भी कम हो जाएँगे। आइए चलते हैं प्रश्न की आखिरी एंट्री पर। तीन सौ रुपये का एक निमग्रित चेक रोकड़ बही में दो बार अभिलिखित हो गया। तीन सौ रुपये का आपने भुगतान करना था, कैशबुक से भी उसका भुगतान हुआ और पासबुक से भी हुआ, परंतु आपने कैशबुक में उसको दो बार माइनस किया। अब आपने अगर कैशबुक में उसको दो बार माइनस किया है तो कैशबुक का बैलेंस तो कम हो गया, परंतु बैंक से तो वह एक ही बार कटा होगा। तो इसका मतलब बैंक में तुलना करने पर यह पाया गया कि बैंक में तीन सौ रुपये ज्यादा है। आप इसको उदाहरण की तरह समझिए। कैशबुक और पासबुक अगर दोनों जगह हजार हजार रुपए के शेष हैं, तीन सौ रुपए का भुगतान हुआ, परंतु कैशबुक में यह भुगतान दो बार लिखा गया, तो आप देख पाते हैं पासबुक तीन सौ रुपये से ज्यादा है, और यदि पासबुक तीन सौ से ज्यादा है तो तीन सौ रुपये जमा राशि में प्लस में लिख दिए जाएंगे। और इस तरह इस प्रश्न की सभी प्रविष्टियां पूरी होती हैं। और आप जानते हैं अब इसको आखिरी में हम किस तरीके से बैलेंस करते हैं। जमा राशि के योग को घटा राशि के योग से घटाने के बाद जो रकम प्राप्त हुई वह है तेरह हजार पाँच सौ उनतीस। यह है बैंक पुस्तिका के अनुसार शेष।
यह हुआ बैलेंस एज पर पासबुक। विद्यार्थियों, आपने देखा कि यह एक ऐसा प्रश्न है जिसमें सबसे कठिन एंट्रीज आपने करी। अब मैं चाहता हूं आपकी पाठ्य पुस्तक में दिए गए इस तरह के प्रश्न आप अभ्यास करें। तब तक के लिए नमस्कार।